नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार। Tata Motors का शेयर का वो दौर आपको याद होगा जब जनवरी मार्च तिमाही में नतीजों के बाद स्टॉक में करीब 9% की गिरावट देखने को मिली थी। गोल्डमैन सैक्स हो, मॉर्गन स्टैनली हो, नोमुरा हो जैसे तमाम ब्रोकरेज ने Tata Motors के शेयरों में की जो रेटिंग थी वो घटा दी थी। यहाँ तक कि कई ब्रोकरेज फर्म ने तो ये भी कहा था कि जेएलआर की डिमांड जोखिम का सामना यहाँ पर उनको करना पड़ सकता है और कमर्शियल व्हीकल की सेल्स में भी कमी देखने को मिल सकती है। ऐसा लगा कि ना जाने अब स्टॉक वापस कब तक कितने वक्त में बाउंस बैक करेगा, लंबा वक्त लग सकता है, लेकिन समय बलवान होता है, तेजी से बदलता है। जो ब्रोकरेज इस स्टॉक को लेकर बेरिश मोड जिन्होंने धारण कर रखा था वही अब बुलिश होते हुए स्टॉक पर दिख रहे हैं। अब आप अगर आप गौर करें Tata Motors के शेयर पर पिछले दो दिनों की चाल पर, तो स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। स्टॉक में ना सिर्फ तेज़ी है बल्कि जो ग्लोबल ब्रोकरेज फर्म है स्टॉक को लेकर काफ़ी अहम बातें कह रहे हैं और यहाँ तक कि निवेशक के तौर पे आपको इन बातों को समझाएंगे, लेकिन साथ ही ये भी आपको समझना होगा कि वही जो ब्रोकरेजेस नेगेटिव थे स्टॉक को लेकर अब काफ़ी पॉजिटिव दिख रहे हैं और नए टारगेट्स उन्होंने सेट किए हैं। तो क्या है पूरी खबर आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल बिजनेस टुडे बाजार को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्लोबल ब्रोकरेज फर्म jefferies की। तो jefferies ने Tata Motors पर खरीदारी की रेटिंग दी है। शेयर पर करीब एक हज़ार दो सौ पचास यानी कि बारह सौ पचास रुपये का अपसाइड टारगेट दिया है। इस लिहाज से अगर देखें तो पच्चीस से छब्बीस प्रतिशत का अपसाइड यहाँ पर दिख रहा है मौजूदा भाव से। यहाँ पर ब्रोकरेज फर्म ने कहा है कि Tata Motors अपनी फ्रेंचाइजी को मजबूत करने पर एक बार फिर से फोकस कर रहा है। यहाँ पर Tata Motors पर jefferies ने कुछ और बातें कही। उन्होंने कहा है कि मैनेजमेंट पैसेंजर व्हीकल और कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट पर फोकस बढ़ा रहा है। इसके तहत इन दोनों सेगमेंट में मुनाफे में सुधार लाने पर फोकस है। पैसेंजर व्हीकल यानी पीवी में एफ आई ट्वेंटी सेवन तक यानी वित्त वर्ष दो हज़ार सत्ताईस में करीब सोलह प्रतिशत के मार्केट शेयर को बढ़ाकर वित्त वर्ष दो हज़ार तीस तक अठारह प्रतिशत तक करने पर जोर है। यानी कि आप सोचिए कि जो, जो मार्केट शेयर है पैसेंजर व्हीकल का उसको सोलह प्रतिशत से बढ़ाकर अठारह प्रतिशत तक करने का जोर है। अब सब हम सब जानते हैं कि किस तरीके से Tata Motors की गाड़ियों ने इलेक्ट्रिक स्पेस में कैसे कैप्चर किया है। अब कमर्शियल व्हीकल पर भी इन्होंने अपनी रिपोर्ट बनाई है। इसमें इन्होंने कहा है कि मीडियम टर्म में नॉन व्हीकल रेवेन्यू को बीस प्रतिशत तक बढ़ाने पर मैनेजमेंट का फोकस है। मैनेजमेंट सीवी और पीवी सेगमेंट में दस प्रतिशत से ज़्यादा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का टारगेट लेकर चल रहा है। इसके अलावा वित्त वर्ष दो हज़ार छब्बीस में इलेक्ट्रिक व्हीकल यानी कि ईवी बिजनेस में ब्रेक इवन का भी टारगेट है। ये काफ़ी अहम बात है, इस पर गौर कीजिएगा। ब्रेक इवन पॉइंट वो होता है जब प्रोडक्शन लेवल इस स्तर पर पहुंचता है कि जब टोटल रेवेन्यू और टोटल एक्सपेंस जो होते हैं वो खर्चे जो जिसको खर्चे का आता है एकदम बराबर हो जाते हैं। वहीं दूसरी रिपोर्ट भी आई है, इसके बारे में भी जानना ज़रूरी है। मॉर्गन स्टैनली ने Tata Motors पर इक्वल वेट का यहाँ पर रेटिंग दी है। शेयर पर ग्यारह सौ पचास रुपये का अपसाइड का टारगेट दिया है। ब्रोकरेज फर्म ने कहा है कि सभी बिजनेस अब अपने दम पर कारोबार में सक्षम है। ऐसे में आगे मजबूत स्थिति को बनाने के लिए कंपनी अगला कदम डी मर्जर की तरफ बढ़ सकती है। मैक्रो फैक्टर्स यहाँ पर बोलें तो अच्छी स्थिति में है। लंबी कमर्शियल व्हीकल साइकिल को और मजबूती मिलेगी इन फैसलों से। मॉर्गन स्टैनली ने कहा है कि कमर्शियल व्हीकल बिजनेस से मार्जिन को 10 प्रतिशत से ज़्यादा करने पर फोकस रहेगा, मार्जिन को बढ़ाने पर फोकस है कंपनी का। साथ ही ईवी की पहुंच जो है वो 30 प्रतिशत तक बढ़ाने का टारगेट है। कंपनी की ग्रोथ को नए नेम प्लेट लॉन्च और साथ ही चैनल एक्सपेंशन का सहारा मिलेगा। आईसीई मार्जिन टारगेट भी 10 प्रतिशत से ज़्यादा है और ख़ास बात यह है कि वित्त वर्ष 2026 तक इलेक्ट्रिक व्हीकल बिजनेस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट यानी कि जो एबिटा है ब्रेक इवन पर संभव हो सकता है। यानी कि इन दोनों ब्रोकरेज ने इलेक्ट्रिक व्हीकल बिजनेस को में ब्रेक इवन का टारगेट दिया है और ये उम्मीद करके चल रहे हैं। इसके अलावा घरेलू ब्रोकरेज फर्म जो है एमके ग्लोबल ने स्टॉक को अप अपग्रेड किया और साथ ही ऐड करने की यहाँ पर सलाह दी है और साथ ही टारगेट को रिवाइव करते हुए करीब एक हज़ार पचास रुपये प्रति शेयर का टारगेट दिया है। आपके सामने स्क्रीन पर स्टॉक है, करीब 999 तक पहुंचता हुआ दिखा था, लेकिन थोड़ा सा फिर वापस आया। लेकिन फिलहाल इन दो दिनों में स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। तो ये ओवरऑल इस पर पूरा विश्लेषण था कि किस तरीके से ब्रोकरेज के सुर बदल गए। पहले करीब 9 प्रतिशत के जब इसमें गिरावट आई, जब रिजल्ट्स आए और उसके बाद बोला गया कि यहाँ पर कई तरह की डिमांड मांग में कमी देखने को मिल सकती है, लेकिन अब जिस तरीके से कमेंट्री आई है कंपनी की उसके बाद यहाँ पर सुर बदलते हुए दिख रहे हैं। तो ये ओवरऑल वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बिजनेस टुडे बाजार के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।